Hello friends, कैसे हैं आप सब I hope आप सब अच्छे होंगे, Welcome back to my channel Homey Tips Friends, recently मैंने एक प्रॉब्लम फेस करी मेरी वाशिंग मशीन के साथ Friends, मैंने कपड़े धोने के लिए वाशिंग मशीन में पानी भरा था एंड friends उसके बाद उसे drain करने के लिए जब मैने drain किया तो वो properly drain नहीं हुआ friends जिस pressure से हमारा drain काम करता है उस pressure से उसने काम नहीं किया बिल्कुल जरा-जरा सा पानी उसमें से निकल रहा था आप देख सकते हैं इस पानी को निकालने में मुझे आदा घंटा लग गया क्योंकि ये अपने आप निकल ही नहीं पा रहा था बहुत धीरे धीरे ये आदे घंटे में जाकर निकला आप देख भी सकते हैं ये पानी उतने का उतना ही है ये प्रॉब्लम तो थी ही लेकिन दो तिन दिन बाद स्विच को रोटेट करें पानी अपने आप निकले जा रहा है और ये देखिए बिलकुल सारा पानी निकल गया है मशीन एकदम खाली हो गई है अब इस सिच्वेशन में कपड़े धोना कितना जादा मुश्किल है क्योंकि मशीन के टब में पानी रुखी नहीं रहा है फ्र स्विचन लेके आई हूँ मैंने अपनी वाशिंग मशीन को खुद ही घर पर ठीक किया है क्योंकि जब मैंने मकानिक से कॉन्टाक्ट किया तो उसने बहुत ही जादा हाई रेट मांगे विचिस अराउंड वन थाउजन फ्रेंस ये तो उसके विजिटिंग चार्जिस थे औ और उसके बाद वो मशीन खोल कर देखता या उसमें जो भी चीज करता या पार्ट्स वगेरा रिप्लेस करता उसके उसने अलग पैसे मांगे इसलिए मेरे फादर ने इसे घर पर ही खुद रिपेर कर लिया फ्रेंस मैं ये वीडियो आप सब के लिए रिकॉर्ड कर रही हमने कैसे अपनी वाशिंग मशीन की इस प्रॉबलम को सॉल्व किया कैसे हमने जो इसमें प्रॉबलम थी के पानी नहीं रुक रहा है उसको कैसे ठीक किया चलिए फ्रेंस देखते हैं लेकिन उससे पहले फ्रेंस अगर आपने मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इ सिक्का फस गया हो या फिर गंदगी फस गई हो जिस वजह से हो सकता है इसकी जो ड्रें करने की पाइप है वो रुक गई हो फ्रेंस इसके अंदर चार पेज हैं यह चारों ही आपको खोलने हैं हमारे पास LG की मशीन है फ्रेंस से मैंने इसका पीछे का पैनल निकाल दिया है फ्रेंस ये जो आप देख रहे हैं ये इसका ड्रेन का है अगर हम इसे उपर करते हैं तो ड्रेन हो जाता है और अगर हम इसे नीचे करते हैं तो ड्रेन होना बंद हो जाता है तो फ्रेंस सबसे पहले हम इसे हटाएंगे फ्रेंज जो ये आपको स्क्रीन पर दिख रहा है हमें इसे सबसे पहले खोलना है कभी कबार ये खुलने में मुश्किल करता है तो हम इसे पेचकस की मदद से भी खोल सकते हैं वैसे तो हमारी मशीन नहीं है इसलिए हमारा इजली खुल गया आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी जादा गंदगी है फसा हुआ था ये हमने निकाल लिया आप देख सकते हैं इसका अंदर का ये पार्ट भी बहुत जादा गंदा है इसका सबसे पहले हमने ये स्प्रिंग अलग कर लिया है और चलिए अब इस पार्ट को हम क्लीन कर लेते हैं इसको भी हम अच्छे से वाश कर लेते हैं ये इसलिए गया है help से भी साफ कर सकते हैं देखे कुछ इस तरीके से इसे हम रगड रगड कर साफ कर सकते हैं ताकि इसकी सारी गंदगी निकल जाए उसके बाद अंदर जो हमारी pipe है उसे भी एक कपड़े की help से साफ कर लेते हैं ताकि बिल्कुल भी गंदगी ना बचे देखे कुछ इस तरीके से हमें सšाफ्र कर लेना है प्रॉपर्ली अब फ्रेंज अच्छे से साफ हो चुका है अब हम वापत से इसके सारे पार्टs Intic अंदर डाल देते हैं सब इसकर This partďा डाल दिया है properly अिसका Spring इसके अंदर fit सके और आपने देखा भी कितनी जादा गंदगी हमारी वाशिंग मशीन से निकली और उसमें से कपड़ा भी निकला फ्रेंस हो सकता है आप लोग भी ये प्रॉब्लम फेस करें ये situation किसी के साथ भी हो सकती है और फ्रेंस इस चीज को ठीक करना बिलकुल ही easy है जैसे कि आप देख सकते हैं कितने असानी से हमने अपनी इस प्रॉब्लम को ठीक कर लिया नेक्स फ्रेंस चलिए अब दुबारा से पैनल को वापस लगा देते हैं और जो इसके चार पेच हमने निकाले थे उन्हें अच्छे से कस देते हैं फ्रेंस बिना मेकानिक की हेल्प के देखिए हमने किस तरीके से अपनी प्रॉब्लम को सॉल्फ कर लिया है अगर आप भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो आप भी इसे इसी तरीके से सॉल्फ कर सकते हैं इसके लिए आपको पैसे वेस्ट करने की जुरत नहीं है ये बहुत ही जादा सिंपल तरीका है अगर आपके साथ भी कभी ये problem हो जाए तो आप इसे जरूर follow करें trust me हमारी ये problem सिरफ 5 मिनट में solve हो गई वो भी without mechanic help So finally friends मेरी washing machine की problem एकदम से ठीक हो गई है जो इसमें पहले problem थी कि इसमें पानी नहीं रुक रहा था अब वो पानी रुक भी रहा है और properly वो drain भी हो रहा है I hope friends आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और ये आपके लिए बहुत ही जादा helpful होगी अगर ऐसा है तो आप मेरी वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्स्राइब कर लीजिए और इसी तरीके से जुड़े रहे है मेरे चैनल होमे टिप्स के साथ मैं इसी तरह की day to day life problems के solution आप लोगों के लिए लाती रहूंगी